हेलो फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है Hyderabadi ग्रीन चिकन है और ये बनाएँगे मेरे स्टाइल से और बहुत ही ज़्यादा हटके है। ये इतना गजब का टेस्ट है कि आप पहली बार बनाएँगे, जो लोग खाएँगे वो अपनी उंगलियाँ चाट जाएँगे। ये बहुत ही कमाल का टेस्ट है, इसकी ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इतना टेस्टी है कि कोई भी यकीन नहीं करेगा कि आपने इसे घर पे बनाया है। बहुत आसान है, बहुत सिंपल सी रेसिपी है। इसे बनाते हैं बड़े ही फटाफट से, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बस एक सपोर्ट के लिए। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं बनाने के लिए। यहाँ पर देखिए मैंने धनिया की पत्ती लिए हुए हैं और यहाँ पर मैंने कुछ काजू लिए हुए हैं और पुदीना लिया हुआ है एकदम हरा और यहाँ पर हरी मिर्ची ली हुई है मैंने। तो इसे क्या करेंगे कि हम ब्लेंड करके ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने करके ले लिया है और जितना लिया है उतना ही आपको भी लेना है। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा आपका। यहाँ और यहाँ पर देखिए मैंने एक किलो यहाँ पर चिकन ले लिया है और इसके अंदर दोनों ही चीज़ें, हड्डी वाला भी है, गोश्त वाला भी है और फिर इसमें हमने ना मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैं देखिए बोनलेस वाला नहीं ले रही हूँ, गोश्त इसमें नॉर्मली ले रही हूँ। तो मैंने वन के जी लिया हुआ है और यहाँ पर देखिए इसको भी धोकर हम इसके अंदर डाल देंगे और इस तरह से हम ना इसके अंदर और भी सारी चीज़ें डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और यहाँ पर आपको दो चम्मच डालना है और वो भी इसलिए डालना है क्योंकि यहाँ पर हमारा वन के जी चिकन है। तो यहाँ पर दो चम्मच डाल दिया है और अब हम जो डालेंगे यहाँ पर काली मिर्च पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए छोटी चम्मच ली है मैंने और एक चम्मच भर के हमने इसमें काली मिर्च पाउडर डाल देना है। और यहाँ पर देखिए जो अब मैं लूँगी वो है धनिया पाउडर है। तो ये धनिया पाउडर मैंने क्या किया था कि अक्खा वाला धनिया था, उसे रोस्ट करके मैंने ब्लेंड करके पाउडर बना लिया था। तो मैं ये इसमें डालने वाली हूँ। जो रोस्ट किया हुआ धनिया पाउडर होता है ना, उससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, बहुत ही अच्छी सी इसमें ना खुशबू भी आती है जब इसकी ग्रेवी अच्छे से पक जाती है। और यहाँ पर देखिए मैंने गरम मसाला डाल दिया है एक चम्मच। और अब जो डालूँगी वो है टेस्ट के हिसाब से मैं नमक डाल रही हूँ। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालिएगा बराबर से। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने ना दही लिया हुआ है, एक बाउल लिया है, छोटा कटोरी मैंने दही ले लिया है। और इसे क्या करना है, मिक्स करना है और कुछ नहीं डालना है। और ये जो अब डाला है मैंने वो है लेमन जूस डाला है। तो नींबू का आधा रस भी इसमें डाल देंगे, थोड़ा सा खट्टापन भी आ जाएगा इसमें। और इसे बहुत ही अच्छे से ना इसको मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से हम मिला लेंगे कि पूरा चिकन एकदम अच्छे से मिल जाए और इसको थोड़ी देर के लिए हम रखेंगे भी। अगर इसे फ़र्स्ट टाइम भी बना रहे होंगे आप तो आपको ये टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है कि आपसे ये अच्छा नहीं बनेगा या बनेगा। मैं आपको पूरी गारंटी देती हूँ कि आपसे बहुत ज़्यादा अच्छा बनेगा और इतना अच्छा बनेगा कि जो भी खाएगा वो भी नहीं कहेगा कि आपने ये फ़र्स्ट टाइम बनाया है। उनको ऐसा लगेगा कि आपको कितना इसका बनाने का एक्सपीरियंस है कि आप कितने ज़्यादा एक्सपर्ट हुए बनाने में। आपको हर कोई बहुत तारीफ़ करेगा आपका और जो खाएगा वो बस अपनी उंगलियाँ ही चाट जाएगा। उसे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। हैदराबादी ये ग्रीन चिकन है, लेकिन आप घर में ना उनसे कई ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। आप एक बार ट्राई करें, मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये रेसिपी बहुत बहुत पसंद आएगी और आपकी फैमिली को भी। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह मिनट के बाद ना मैंने अब इसे बनाने जा रही हूँ। इसे पंद्रह मिनट के लिए आपको रखना भी है। जब आप रख देंगे तो बहुत अच्छे से इस गोश्त के अंदर ना पूरा मसाला अच्छे से मिक्स हो जाता है तो घुल जाता है गोश्त के अंदर और गोश्त भी आपका ना नर्म हो जाता है। तो इसके अंदर की स्मेल भी ख़त्म हो जाती है गोश्त के अंदर से। और अब ना इसे वापस से जब आपने इसको मिक्स कर लेना है तो बहुत ही अच्छे से मिल जाएगा। और लास्ट ये है कि आपको इसके अंदर कसूरी की मेथी डालनी है। तो एक चम्मच आप कसूरी की मेथी डाल दीजिए थोड़ा सा इसके अंदर। इससे होगा ये कि आपकी ग्रेवी में ना बहुत ज़्यादा खुशबू आएगी, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा, ऐसा जो बहुत ही अलग टेस्ट लगेगा। जब आप इसे बनाएँगे फिर आप जानेंगे कि मैं इसकी तारीफ़ इतना क्यों कर रही हूँ। आपके घर में भी तारीफ़ करेंगे और पूरे एक हफ्ता लगातार करेंगे तारीफ़। बस आप एक बार ट्राई कीजिए इसको। तो यहाँ पर देखिए मैंने कसूरी मेथी को मिक्स कर लिया है और अब जो हमें लेना है ना, वो यहाँ पर दो प्याज लेना है मीडियम साइज़ का। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो मीडियम साइज़ का ना प्याज ले लिया है और वो भी बिल्कुल बारीक कट करके मैंने प्याज लिया। तो इस तरह से आपको बिल्कुल बारीक प्याज लेना है, वो भी कटा हुआ, एकदम बारीक बारीक रहेगा तो बहुत जल्दी से ना ये बहुत जल्दी गल जाएगा और इसकी ग्रेवी में बहुत ही पतलापन रहेगा फिर। और यहाँ पर देखिए मैंने मसाले लिए हुए, इलायची, दालचीनी और यहाँ पे लौंग लिया हुआ है। तो इससे क्या होगा कि बहुत अच्छी खुशबू आएगी। सबसे पहले हम इसमें तेल डालेंगे गर्म होने के लिए। तो यहाँ पर देखिए मैं चार बड़ी चम्मच यहाँ पर मैं तेल डाल रही हूँ और एक चम्मच लास्ट में मैं इसमें घी डाल रही हूँ। घी से क्या होएगा कि बहुत ही ज़्यादा ना ऐसे खुशबू आएगी ग्रेवी के अंदर, बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। ये हो जाने के बाद इसके अंदर आपको प्याज डाल देना है और प्याज को आपको तब तक इस पे तलना है जब तक का ये गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। तो आपको इसे तब तक इसको इसमें चलाना है और जब हो जाएगा तो आगे की रेसिपी आप बस देखिए, पूरा देखिए, आपको ज़रूर बहुत अच्छा लगेगा और रेसिपी बहुत ज़्यादा सिंपल है ये। तो यहाँ पर देखिए हो गया है गोल्डन ब्राउन और फिर हम इसके अंदर चिकन को डाल देंगे। इतने पे होने के बाद आपने इसको चलाना है और वो भी मीडियम फ्लेम पर ही चलाना है। आपको तब तक कुक करना है जब तक कि इसके अंदर का तेल सब बाहर ना आ जाए, जो भी है, और इसको अच्छे से भुनना है कि इसके अंदर की स्मेल भी ख़त्म हो जाए। होता यह है कि जब आप इसे बना रहे होते हो ना तो इसके अंदर के जो पुदीने की खुशबू है, वो बहुत ही ज़्यादा आती है, जो शायद हो सकता है आपको पसंद ना आए। वो कच्चापन होने की वजह से ही पुदीने की खुशबू बहुत ही ज़्यादा बाहर आती है। तो जैसे जैसे आप भुनेंगे, उस पुदीने की खुशबू भी ख़त्म होती जाएगी और इसका जो एक तेल है, वो भी ऐसे ऐसे बाहर आता जाएगा। तो आप इसमें देख ही सकते हैं, थोड़ी देर के बाद ना और भी तेल बाहर आ जाएगा। और इसमें कैसा होता है कि चिकन भी अपने आप इसमें गल भी जाएगा क्योंकि हमने सारी चीज़ें डाली है तो एक्स्ट्रा दही और जो हमने पुदीना का जो ग्राइंड करके हमने डाला है वो सब मसाला तो उसमें भी एक्स्ट्रा पानी था ही तो हमें इसमें और पानी डालना नहीं है। इसे ऐसे ही हमें कुक करना है और थोड़ी देर के लिए ही करेंगे, दस मिनट के लिए। तो अच्छा खासा बहुत ही अच्छे से ये पक भी जाएगा और इसका गोश्त भी गल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कितने अच्छे से इसका तेल सब कुछ छूट गया है और फिर हम थोड़ी देर के लिए ना इसे हम कवर करके पकाएँगे कि बहुत ही अच्छे से गोश्त ना अंदर से गल जाए और बहुत ही अच्छे से मसाला इसमें घुल जाए। तो इस तरह से देखिए पाँच मिनट के लिए करने के बाद देखिए कितने अच्छे से हमारी ग्रेवी तैयार हो चुकी है और जो तेल था वो भी सब बाहर आ चुका है। तो यहाँ पर आप ये भी मत सोचिए कि इसमें बहुत ज़्यादा तेल है। ये तेल इसलिए नज़र आ रहा है क्योंकि सारे मसाले एक जगह पे बैठ गए हैं और जो तेल है वो सब कुछ ऊपर आ गया तो इसलिए तेल ऐसा दिख रहा है। लेकिन जब आप इसे जब मिक्स करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा और तेल एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। तो यहाँ पर देखिए मसाला कैसे साइड साइड से एकदम खाली खाली सा है तो तेल साइड में हो गया तो ऐसे क्या होता है कि चिकन भी बहुत ही अच्छे से भुना जाता है और इसकी खुशबू ना बहुत ही ज़्यादा अलग आती है। ये खाने में टेस्ट आपको ऐसा लगेगा जैसे कि हम कोयले का भी धुआँ जब डालते हैं, कैसे होता है कि बिरयानी में भी डालते हैं तो थोड़ा अलग सी खुशबू हो जाती है या बटर चिकन में आता है वैसी खुशबू, जैसे कि आपने कभी रेस्टोरेंट में खाए होंगे तो ठीक वैसा ही इसमें आता है, लेकिन हमें ना इसमें कोयले का भी धुआँ नहीं डालने की ज़रूरत है। तो वैसे ही खुशबू इसके अंदर भी आएगी। आपको इसमें कोयले की धुआँ डालने की भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए हरी धनिया की पत्ती आपको डाल देना है इसके अंदर इस तरह से। और लास्ट में धनिया की पत्ती डालने से बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी खुशबू आती है। और यहाँ पर देखिए मैंने फ़ूड कलर भी नहीं डाला है। आप चाहें तो ग्रीन चिकन आप बना सकते हैं फ़ूड कलर डाल के, लेकिन मैंने यहाँ पर फ़ूड कलर नहीं डाला है। तो आप चाहें तो मेरे जैसा भी बना सकते हैं और अगर आपको चाहिए कि पूरी तरह से ग्रीन दिखे चिकन तो आप इसके अंदर ग्रीन फ़ूड कलर आता है जो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये कितना ज़्यादा टेस्टी दिख रहा है, इसकी ग्रेवी भी कितनी अच्छी दिख रही है, ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आप यहाँ पर देख ही चुके हैं कि ये रेसिपी बहुत बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत ज़्यादा आसान है। आप कभी भी बड़े ही जल्दी से इसे तैयार कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ एक सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
और लाइक कर दीजिएगा, कमेंट्स करके भी बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा मेरी ये रेसिपी कि उन्हें भी मेरी ऐसी बहुत सी आसान सी रेसिपी मिले। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरी ये वीडियो देखने के लिए। बेल आइकॉन दबाना भी ना भूलिएगा। बेल आइकॉन दबा दीजिएगा इसलिए क्योंकि आपको मेरी हर रेसिपी की नोटिफिकेशन बहुत ही जल्दी से मिल जाएगी।